Hello friends, welcome to my new video. तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे सेशन 21 से 24 का geography sem 1 का क्वेश्चन पेपर। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है गाइस, ये सेशन 2021 से 24 में आया हुआ क्वेश्चन पेपर है geography का। तो देखिए यहाँ पे geography का जो क्वेश्चन का पैटर्न होता है ये आप लोगों को पता होगा। पहला नंबर ऑब्जेक्टिव टाइप कंपलसरी होता है और बाकी तीन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं। तो चलिए तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके सारे क्वेश्चंस को देखते हैं कैसा क्वेश्चन आता है Semester 1 में। तो पहला क्वेश्चन देखिए, जैसा कि पहला क्वेश्चन जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप्स के आते हैं, ठीक है। इसमें 10 क्वेश्चन रहेंगे 15 नंबर के, तो सारे 1.5 मार्क्स के रहेंगे पहला क्वेश्चन। तो इसमें देखिए ये फिल इन द ब्लैंक्स जैसा आया हुआ है। तो यहाँ पे पहला जो है ए नंबर, इसमें लिखा हुआ है इलियड और ओडिसी जो है वो किसके द्वारा दिया गया है। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा, ये बुक में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। मैं केवल आप लोगों को क्वेश्चंस दिखाने के लिए आज का वीडियो बना रहा हूँ। इसके बाद देखिए कॉस्मोस ग्रंथ जो है वो किसके द्वारा लिखा गया था। फिर सी नंबर में देखिए हार्टलैंड सिद्धांत डैश द्वारा दिया गया था, मतलब हार्टलैंड का जो सिद्धांत था वो किसने दिया था। फिर लेबेन्सरॉम की विचारधारा द्वारा दी गई, मतलब लेबेन्सरॉम का जो विचारधारा है वो किसने दिया था, किस भूगोलवेत्ता ने, वो बताना है आपको। इसके बाद देखिए दो प्रसिद्ध फ्रांसीसी भूगोलवेत्ताओं का नाम लिखना है। ये थाउट का पेपर जो है गाइज उसमें आप लोगों को सारा मिल जाएगा। फिर भूगोल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, तो ये ग्रीक भाषा से हुई है, आप लोगों को पता होगा। फिर नोमोन नामक यंत्र का परिचय किसने कराया, मतलब नोमोन नामक जो यंत्र है उसका परिचय किसने कराया। फिर नेक्स्ट देखिए आई नंबर में है दो प्रसिद्ध भारतीय भूगोलवेत्ताओं का नाम लिखना है, तो इसमें आप लोग लिख सकते हो सबिंदर सिंह और जो माजिद हुसैन है उसके बारे में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए जे नंबर में है, जे नंबर का क्वेश्चन है हमारा, नवनिश्चयवाद के दो प्रसिद्ध समर्थक का नाम लिखें। नवनिश्चयवाद यानी नियो डिटर्मिनिज्म का जो फॉलोअर्स है, तो इसमें एक मुख्य है ग्रिफिथ टेलर और एक आप लोग देख लीजिएगा। इसके बाद देखिए 2 नंबर में यहाँ से स्टार्ट होता है हमारा लॉन्ग टाइप आंसर, जो इसमें से 3 क्वेश्चंस का आंसर देना है आप लोगों का, प-, पंद्रह पंद्रह नंबर का है। तो 2 नंबर में देखिए सिद्ध कीजिए भूगोल संबंधों का विज्ञान है, यानी कि geography as a science of relationship, तो इसके बारे में आप लोगों को लिखना है। इसके बाद 3 नंबर में है भूगोल के विकास में रोमन विद्वानों के योगदान का वर्णन करना है। 4 नंबर में है आधुनिक भूगोल के विकास में रिटर और आ, योगदानों का मूल्यांकन करना है, ठीक है। रि-, रिटर का क्या योगदान था मॉडर्न geography में, वो लिखना है। 5 नंबर में है, 5 नंबर में देखिए guys give an account of development of scientific geography.
during European Renaissance. ठीक है, तो इसमें बोला जा रहा है कि यूरोपीय पुनर्जागरण काल जो था उसमें वैज्ञानिक भूगोल के विकास का विवरण देना है। फिर सिक्स नंबर में हमारा है भूगोल में रोजगार के अवसर का वर्णन करना है। सेवन नंबर में है आधुनिक भारत में भूगोल की स्थिति की विवेचना कीजिए। और एट नंबर में है हमारा write short notes on the following topics. यहाँ पे तीन टॉपिक्स है, उसमें हमें शॉर्ट नोट्स लिखने हैं। तो पहला है विविधता में एकता का नियम, यानी कि principle of unity in diversity. Second है जी I S and third है मैन एंड एनवायरनमेंट रिलेशनशिप, मानव पर्यावरण संबंध। तो ये है 21 से 24 सेशन का क्वेश्चन geography का। ठीक है, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के साथ।